om shanti. आज बाबा के अव्यक्त महावाक्य हैं। तो ये रिवाइज मुरली है 15 दिसंबर 2001 की। तो आइए सुनते हैं मीठे प्यारे बाबा की मीठी मीठी प्रेरणादायी हमारे जीवन को कमल पुष्प समान बनाने वाली, हमें पतित से पावन बनाने वाली मीठी प्यारी मुरली। और आज है तारीख 8 सितंबर 2024 और मुरली का सार है एक व्रतावन पवित्रता की धारणा द्वारा रूहानियत में रहे मनसा सेवा करो। क्या है मुरली का सार? एक व्रताबन पवित्रता की धारणा द्वारा रूहानियत में रहे मनसा सेवा करो। तो बाबा ने हम बच्चों को एक व्रता क्या है उसका बहुत गहराई से अर्थ समझाया है और जिसके अंदर एक व्रता है उसका आधार होगा पवित्रता, और जहाँ पवित्रता है, एक व्रता है, तो वहाँ हमारे चलन, चेहरे, संकल्प बोलकर में रूहानियत आ जाएगी। और जब हम सचमुच अंदर से रूहानियत से भरपूर हो जाएंगे, इस देह का भान, देह का अभिमान, सांसारिक वस्तुएं, उनका आकर्षण, उनके प्रति झुकाव, उनके प्रति संकल्प चलना, वो सब कुछ स्वतः समाप्त हो जाएगा। और हमारी स्थिति बहुत सुंदर रूहानियत से भरपूर जब हो जाएगी, तभी हम सही मायने में मनसा सेवा कर सकते हैं। तो आइए अभी सुनते हैं मुरली में से कुछ मुख्य 8 पॉइंट्स। पहला पॉइंट है, बाप दादा ने रूहानियत और पवित्रता की शक्ति की क्या महिमा की। तो पहले बाबा ने बताया कि जिन बच्चों के अंदर रूहानियत आती जाती है, रूहानियत आती जाती है, उनकी पहली निशानी होगी कि उनके नयनों में वो रूहानी नशा प्रत्यक्ष दिखाई देगा। कहने का भाव कि उनका जो दृष्टिकोण है वो जिस्मानी नहीं रहेगा, वो किसी को भी देखेंगे, रूह को ही देखेंगे, रूहानी दृष्टिकोण होगा। और जब रूहानी दृष्टिकोण होगा तो दूसरी बात, दूसरी विशेषता रूहानियत की क्या आ जाएगी उस आत्मा के अंदर कि उसके नयनों में रूहानी शक्ति का अनुभव होगा। जैसे किसी से भी मिलेंगे तो उनको लगेगा कि इनकी नयनों में कुछ अलौकिक सी शक्ति है। तो रूहानियत से शक्ति का भी अनुभव होगा अन्य आत्माओं को, खुद को भी होगा और औरों को भी करा सकेंगे। और तीसरी बात है कि जो रूहानियत से आत्मा भरपूर होती जाएगी, उनके चेहरे पर ऑटोमेटिकली ही मुस्कान आती रहेगी, क्योंकि वो अंदर से क्रिएट होगी ना। जब रूहानियत है, देह भान नहीं है, देह की बातें नहीं चिंतन मंथन करते हैं, अपनी याद में, बाबा की याद में नशे में रहते हैं, अपने आप में मस्त रहते हैं, तो ऑटोमेटिकली चेहरे पे एक आभा सी होगी, तेज होगा, मुस्कुराहट होगी, मुस्कान होगी, जो अन्य आत्माओं को खुशी का अनुभव कराएगी। ठीक है। और चौथी बात होगी, जिनके अंदर रूहानियत होगी उनका चलन कैसा होगा? डबल लाइट फरिश्तों की तरह। जब वो चलेंगे फिरेंगे, किसी के संपर्क में भी आएंगे, तो जैसे देहभान से न्यारी आत्मा होगी ना, तो उनको जो भी देखेगा उनको लगेगा ये तो डबल लाइट फरिश्ता है, क्योंकि इस दुनिया का भाव और भावनाएं हैं, जो व्यक्ति ये दुनिया है, इससे ऊपर उठ चुके होंगे। तो रूहानियत से आत्मा के अंदर क्या आएगा? डबल लाइट फरिश्तापन का भाव भी उसके अंदर उत्पन्न होगा। ठीक है। तो रूहानियत से क्या क्या प्राप्ति हुई? नैनों में रूहानियत का नशा होगा और शक्तिशाली स्थिति नैनों से भी दिखेगी और अन्य आत्माओं को भी मुस्कुराहट से खुशी का अनुभव कराने वाले होंगे और डबल लाइट फरिश्तापन का भी अनुभव कराएंगे। और फिर जो पवित्रता है, उस पवित्रता बाबा कहते रूहानियत का आधार ही पवित्रता है। जैसे ही ब्राह्मण जीवन में हमने पवित्रता को अपनाया, हमारे जीवन में पवित्रता आई, तो हमारा मन पवित्र हुआ, वाणी पवित्र हुई, कर्म पवित्र हुए, तब से ही हम क्या कहलाए? पवित्र आत्मा। ठीक है। तो पवित्रता आने से हमारे ब्राह्मण जीवन का श्रृंगार हो गया। पहली बात, पवित्रता की धारणा से हमारे ब्राह्मण जीवन का श्रृंगार। देखो पहले हम क्या थे, अब हम क्या हैं, हम खुद को देख सकते हैं। और दूसरी बात, जो पवित्रता है वो हमारे ब्राह्मण जीवन की मर्यादा है। पवित्र सोचना, पवित्र बोलना, पवित्र व्यवहार करना, है ना, ये सब हमारी मर्यादा है ब्राह्मण जीवन की। इससे बाहर जब होते हैं हम, उस समय कोई संकल्प बोल करते हैं मर्यादा से बाहर, तो वो इम्प्योरिटी में आ जाता है। तो प्योरिटी में रहना माना अपनी धारणाओं में रह करके कर्म करना, ये ब्राह्मण जीवन की मर्यादा है। तो बाबा कहते हैं जिन आत्माओं के अंदर पवित्रता है और रूहानियत है, दोनों है, वो इस संसार में रहते हुए भी जैसे अलौकिक फरिश्तों की तरह अनुभव होंगे।
दूसरा पॉइंट है ब्रह्मचारी बनने के लिए, अर्थात ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए कौन-कौन सी धारणाएं होनी चाहिए। तो बाप समान बनने के लिए हम बच्चों को दो बातों पर विशेष ध्यान देना है। पहला है रूहानियत, दूसरा है पवित्रता। तो हमने देखना है कि हमारे संकल्प, बोल और कर्म में कितनी रूहानियत आई है, कितनी पवित्रता आई है। तो पहली बात लेंगे हम संकल्प, कि ब्रह्मा बाप समान हमने बनना है तो हमारे संकल्पों में कितनी रूहानियत है और कितनी प्योरिटी है, उसकी निशानी क्या होगी। यदि हमारे संकल्पों में रूहानियत है, माना हम रूह को देखते हैं, रूह के पार्ट को देखते हैं, उसकी विशेषताओं को देखते हैं, तो सबसे पहली बात कि हम मनसा सेवा कर सकते हैं। क्योंकि जब हम दूसरों को आत्मिक भाव से ही देखेंगे तो कोई भी आत्मा कैसी भी होगी, हम उसके अवगुणों को, बुराइयों को, गलतियों को नहीं देखेंगे, उसका वर्णन नहीं करेंगे। सिर्फ उस रूहानी, उस रूह को ही देखकर रूहानी दृष्टि से उसकी क्वालिटीज को ही देखेंगे, ताकि हम व्यर्थ और नेगेटिव से फ्री रहें। इसी को कहते हैं पवित्र संकल्प। पवित्र संकल्प मतलब क्या? हर एक के प्रति अच्छा सोचना, शुभ भावना, शुभ कामना रखना और स्वप्न में भी किसी भी तरह की इम्प्योरिटी हमारे मन को टच ना करे, तो ये कहेंगे ब्रह्मचारी, संकल्पों में भी ब्रह्मचारी या ब्रह्मचारी। तो ये तो हुई संकल्पों की रूहानियत और संकल्पों की प्योरिटी, ठीक है। और दूसरी बात है ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए कि हमारे बोल में कितनी रूहानियत आई है और कितनी प्योरिटी आई है, उसको कैसे चेक करना है। तो ये देखना है कि जो हमारे बोल हैं, जो हम पूरा दिन भर बोलते हैं, चाहे घर में रहते हैं चाहे ऑफिस जाते हैं, तो हमारे बोल द्वारा दूसरी आत्माओं को कितना सुख मिल रहा है, कितना शांति का अनुभव हो रहा है, ये बात हमने चेक करनी है कि हमारे बोल द्वारा कितनी आत्माओं को सचमुच सुख मिलता है, शांति मिलती है। क्या हमारे बोल ऐसे हैं जो सामने वाली आत्माओं को आगे बढ़ने का आधार बनते हैं? ये भी चेक करना है कि हमारे बोल सामने वाली आत्माओं को आगे बढ़ाने का आधार बनते हैं कहीं दूसरों को हम निरुत्साहित तो नहीं करते, डिस्करेज तो नहीं करते हैं। और ये भी साथ साथ चेक करना है कि हमारे बोल वरदानी बन रहे हैं, हम दूसरों को वरदानी बोल बोल रहे हैं। तो इसी बोल को कहेंगे ब्रह्मचारी बोल, क्योंकि ब्रह्मा बाबा ने कभी भी किसी आत्मा को निरुत्साहित नहीं किया, डिस्करेज नहीं किया, सदा वरदान दिए, सदा अपने बोल द्वारा सुख और शांति की अनुभूति कराई, आगे बढ़ाया। तो यदि हम सचमुच अपने को चेक करें, ब्रह्मा बाप समान हमारे अंदर ब्रह्मचारी पना आया, रूहानियत आई, तो अपने बोल को आज इस तरह से हमें चेक करना होगा। और तीसरा है कर्म। हमारे कर्मों में रूहानियत आई है, उसका एग्जाम्पल उसका एग्जाम्पल ना कहें, उसका प्रूफ कहें कि उसका प्रूफ क्या होगा। सचमुच हमारे कर्म में रूहानियत आ चुकी है, उसका प्रूफ क्या होगा कि हमारी जो स्थिति होगी वो कर्म योगी होगी। कर्म योगी, कर्म करते करते हम प्यारे बाबा की याद में रहेंगे, कर्म योगी तभी कहलाएँगे, कर्म योगी सैंपल हम बनेंगे, जैसे ब्रह्मा बाबा थे। ब्रह्मा बाबा हर तरह से कर्म करते थे, यज्ञ सेवा, कोई भी सेवा हो, चाहे भंडारे में करते थे, चाहे अनाज साफ करने की करते थे, चाहे पत्थर उठाने की कोई कंस्ट्रक्शन चल रही हो, पत्थर उठाने की भी सेवा करते थे, लेकिन हमेशा कर्म योगी स्थिति में। तो हम अपने आप को देखें कि सचमुच हम ब्रह्मचारी बन रहे हैं, ब्रह्मा बाप समान कर्म कर रहे हैं, क्या हमारे कर्म में वो पवित्रता, वो रूहानियत की झलक फलक आई है? कर्म योगी सचमुच हम हैं। हमारी मन मन से जो स्थिति है उस समय क्या होती है, क्योंकि मेन रोल है रूहानियत का। रूहानियत कितनी आई और उसका मेन जो बीज है वो है प्योरिटी। जितना जितना हमारे संकल्प में, बोल में, कर्म में शुद्धता आएगी, प्योरिटी आती जाएगी, उतना हम ब्रह्मचारी बनते जाएँगे। माना हमारा संपूर्ण जीवन अलौकिक रूहानियत से भरपूर हो जाएगा। ठीक है। और हमारे चेहरे से ब्रह्मा बाप समान स्थिति का भी अन्य आत्माओं को अनुभव होने लगेगा। तो ये अपने आप को हमें देखना है। तीसरा पॉइंट है, बाप दादा ने बच्चों के चार्ट में क्या चेक किया? तो बाप दादा हम बच्चों का चार्ट ये देखना चाहते हैं कि बच्चों के अंदर कितना एक व्रता का पाठ पक्का हुआ है।
कितना एक व्रता हम बने हैं, अर्थात कितने परसेंटेज में प्योरिटी आई है। क्योंकि बाबा ने कहा कि जिन बच्चों के अंदर एक व्रता की भावना होगी, एक व्रता माना जिनके दिल में हमेशा एक बाबा के प्रति ही संकल्प चलते हैं, बाबा की जगह हमारे दिल में दूसरा तीसरा कोई आ ही नहीं सकता है। मान लीजिए कोई बात आती है, कोई परिस्थिति आती है, हम उलझन में फंस जाते हैं, तो अपने आप को चेक करो कि उस समय कोई व्यक्ति याद आता है या बाबा, कि ये बात हम किसको शेयर करें, वो हल करेगा, उसको बोलें, उसको बोलें, या फिर ये आता है कि बाबा को बोलें, बाबा जैसे मर्जी जिस आत्मा को टच करवाएंगे उसको हम इस मुख द्वारा बोलेंगे। बोलना तो हमें ही पड़ेगा, किसी व्यक्ति को ही किसी आत्मा द्वारा ही बाबा कराएंगे। लेकिन पहली भावना हमारे मन में ये आए कि मैं ये बात बाबा को बताऊं, बाबा ऐसी ऐसी बात है और आप बताओ कैसे ये कार्य आगे बढ़ना है। तो इसे कहते हैं एक व्रता। एक व्रता माना पवित्रता की पक्की धारणा, एक बाबा दूसरा तीसरा कोई नहीं, मेरे संकल्प में भी दूसरा तीसरा कोई नहीं। तो जिनको बाबा ने कहा कि जो एक व्रता का ये जो पाठ है, एक व्रता जो अंदर में पक्का अंडरलाइन कर लिया है जिसने कि एक मेरा बाबा दूसरा कोई नहीं, वो आत्मा एकाग्रचित वाली होगी, क्योंकि उसकी बुद्धि किसी में भटकेगी नहीं ना। वो एकाग्रचित माना एकाग्रता उसके अंदर होगी, क्वालिटी होगी। और दूसरी बात, वो अचल अडोल भी होगी। जो एकाग्र होगी वो अचल अडोल होगी और एक मत होगी, एक बाबा की मत पर चलने वाली होगी। और उसकी अंतमति जो गति होगी वो भी बहुत अच्छी होगी, क्योंकि एक बाबा की याद के सिवाय कोई याद नहीं आएगा। और उस आत्मा की स्थिति भी एक रस होगी, ठीक है। और मन बुद्धि में एक व्रता है पूरा दिन में हम या नहीं है, ये अपने आप को ढूंढें, अंदर में चेक करें, देखें, अगर नहीं है तो दूसरा कौन है, तीसरा कौन है। कहीं हम अपने आप से या बाबा से धोखे से तो नहीं चल रहे हैं। क्या सचमुच मेरा बाबा से सच्चा प्यार है? हम कह सकते हैं कि एक बाबा दूसरा ना कोई। अगर ऐसा सचमुच है तो हम एक व्रता हैं, ठीक है। नेक्स्ट है चौथा पॉइंट, समय की ओर आत्माओं की पुकार सुनकर बाबा ने क्या करने को कहा हमें और उससे हमें क्या फायदा होगा? तो बाबा ने कहा कि इस समय संसार में बहुत दुख है, दुख बढ़ता ही जा रहा है। तो बाबा कहते कि हे आत्माओं, तुम मर्सीफुल स्वरूप धारण करो और मास्टर मुक्तिदाता बन जाओ, क्योंकि संसार में बहुत दुख है। प्रकृति तुम्हें पुकार रही है, मनुष्य आत्मा तुम्हें पुकार रही है, समय तुम्हें पुकार रहा है। बेचारी आत्माएं भय के झटके खा रही हैं, दुख और दुख और धोखे के झटके खा रही हैं, सहारा मांग रही हैं। बाबा कहते उनको सुख शांति की एक अमृत की बूंद भी पिलाओ ना तो भी वो खुश हो जाएंगे। वो तुम्हारा बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। बाबा कहते तुम उनको सहारा दो, रोज शांति का, सुख का, प्रेम का, सहयोग का दान दो। सबको देना है। चेक करो कि सारे दिन में कितना घंटे हम ये सेवा कर सकते हैं। अपना चार्ट निकालो। मनसा सेवा अति आवश्यक है। बाबा कहते देखो वाचा सेवा बच्चों ने बहुत की, आगे भी करते रहेंगे, लेकिन मनसा और वाचा दोनों का बैलेंस बनाओ, क्योंकि वाचा के साथ साथ मनसा सेवा भी बहुत आवश्यक है। मनसा सेवा का मतलब शक्ति देनी है संकल्पों द्वारा अन्य आत्माओं को। अन्य आत्माओं को शांति की शक्ति, प्रेम की शक्ति, आनंद की शक्ति, सहन करने की शक्ति, उनको सहारे का अनुभव कराने की शक्ति का अनुभव आप अपनी मनसा से करा सकते हो। चाहे एक बाबा कहते इसमें बच्चा है, बूढ़ा है, बीमार है, महारथी है, घोड़े सवार है, प्यादा है, ये सब सेवा कर सकते हैं। कोई ये नहीं कह सकता कि हम नहीं कर सकते। हर एक आत्मा को चांस है, खूब मनसा सेवा करो। तो बाबा कहते बाबा अचानक से आप बच्चों का चार्ट मांगेंगे कि आपने कितनी सेवा की, क्योंकि दुखी अशांत आत्माओं को अगर एक भी अंजलि मिल जाए, एक भी बूंद मिल जाए उनको सुख और शांति की, तो भी उनकी बहुत तृप्ति हो जाएगी। तो तुम बच्चों को ये सेवा बहुत ही जरूरी करनी है। तो बाबा कहते कि जब आप ये सेवा करेंगे ना अन्य आत्माओं की, तो क्या होगा, बाप घर के गेट खोल सकता है, माना आत्माओं को मुक्ति मिलेगी, आत्माएं परम धाम जा सकती हैं। और जब तुम ये सेवा करेंगे तुमको क्या फायदा होगा कि तुम जब सेवा में अपने मन को लगा के रखेंगे, मनसा सेवा करेंगे, तो हर प्रकार के हद के आकर्षणों से आपका मन बचा रहेगा। दूसरी बातें, कि आप जो हद की बातों में फंस जाते हो, हद की बातें लेकर के बैठे रहते हो, कितने संकल्प विकल्प चलाते हो, उनसे भी आप बच जाएंगे। और तीसरा, हर प्रकार की मेहनत, चाहे किसी प्रकार की मेहनत है, संकल्प, बोल, कर्म, वाणी में हर प्रकार की मेहनत से बच जाएंगे और तुम्हारा पुण्य का खाता डबल जमा होता जाएगा। जैसे एक तो अन्य को दे रहे हैं, सकाश दे रहे हैं, तो उनकी ढेर सारी दुआएं वापस हमारे पास आएगी। एक ये हो गया दुआओं का खाता, और दूसरा जब हम किसी को देंगे तो हमसे होकर ही जाएगा ना, तो वो शक्तियां, वो गुण, वो सारी पावर्स हमारे में भरती जाएंगी और हम भी संपूर्ण बनते जाएंगे, बाप समान बनते जाएंगे। साथ ही बाबा ने एक और बात अंडरलाइन कराई कि तुम बच्चों को एवर रेडी बनना है। एवर रेडी का मतलब है कभी भी कुछ भी अचानक हो जाए तुम्हारे पास हर प्रकार का स्टॉक जमा होना चाहिए। एवर रेडी का मतलब ये नहीं है कि शरीर छोड़ने के लिए एवर रेडी। एवर रेडी माना सर्व गुण सर्व शक्तियां भरी हो तब शरीर छोड़े, फायदा तब है। पांचवा पॉइंट है, बाप दादा ने स्वस्थिति ऊंची बनाने के लिए, माना स्व उन्नति करने के लिए, मनसा के लिए क्या काम दिया है। बाबा ने हमारी मनसा के लिए काम दिया है कि मुझे दुआएं देनी है और दुआएं लेनी है, ये पक्का कर लो। जब हमारे मन के अंदर ये धारणा पक्की हो जाएगी ना कि हमें तो दुआएं देनी है और लेनी है, तो हमारी उन्नति बहुत गहराई से होनी शुरू हो जाती है, उसे कोई भी आत्मा हिला नहीं सकती है। तो बाबा ने कहा कि देखो, जब आप संबंध संपर्क में आते हो, बहुत सारी बातें होती हैं, बहुत सारी आत्माओं के साथ हिसाब किताब चलता है। कोई ऐसे हैं जिन्होंने आपको गाली ही देते रहना है, आपको डिग्रेड ही करते रहना है, आपकी महिमा स्वीकार नहीं कर सकते, आप सबको अच्छे लग रहे हो तो उनको वो बर्दाश्त नहीं होगा, ये सब होता है ना संगठन के अंदर। तो बाबा कहते ऐसी स्थितियां तो होंगी, ये माया के पेपर है। बाबा ने कहा कि चाहे सौ जने आपकी अपोजिशन में चल रहे हैं, लेकिन आप कभी भी किसी से नाराज नहीं होना है, सदा राजी रहना है, सदा सबको दुआएं देनी है। आपको कोई बद्दुआ भी दे रहा है, कोई बात नहीं, आप बाप की श्रीमत को देखो, बाबा ने मुझे क्या कहा, मुझे सबको दुआएं देनी है, अपने संकल्प द्वारा भी, बोल द्वारा भी, वाणी द्वारा भी, कर्म द्वारा भी और संबंध संपर्क द्वारा भी सबको दुआएं देनी, क्योंकि हम दाता के बच्चे हैं।
दाता के बच्चे, दुआओं के सागर के बच्चे हैं, तो हमने सबको देना ही देना है। तो पक्का करेंगे मन के अंदर, क्योंकि सबके जीवन में अलग अलग तरह से परिस्थितियां तो है ही, लेकिन अंदर पक्का कर लें कि हमने सबको दुआएं देनी है। वाणी और मनसा सेवा, ये दोनों साथ साथ करनी है, उसमें बैलेंस रख करके आगे बढ़ना है। तो बाबा कहते तुम्हारा डबल पुरुषार्थ जमा हो जाएगा, है ना। दुआएं भी बढ़ेगी, अपने मन में शक्ति आती जाएगी, विल पावर बढ़ती जाएगी और स्वयं का जो पुरुषार्थ है वो और पक्का और गहरा होता जाएगा। तो बाबा कहते कोई नाराजगी बीच बीच में रखता भी है ना, पर आप पक्का करो कि मुझे किसी के प्रति मन में नाराजगी का संकल्प भी नहीं रखना है। वो रखता है वो जिम्मेवार है, वो रखे, हम नहीं रखेंगे, ये पक्का करना है। तो बाबा कहते कई बच्चे बहुत चालाक है, ब्राह्मण क्या क्या करते हैं बाबा सब देखते हैं। बहुत बच्चों में तो बड़ी चालाकी है, बहुत होशियारी है, बड़ी होशियारी चालाकी से अपनी बात पेश करते हैं। तो बाबा कहते बाप तो सब जानता है ना, क्या क्या होशियारी बच्चे चलते हैं, क्या क्या देखते हैं, सुनाऊंगा नहीं, अगर सुनाएंगे तो आप सोच में पड़ जाएंगे। तो बाप नहीं चाहते कि आप सोच में पड़े, तो इसलिए अपने आप को ही चेक करो और अपने आप को बदलो कि मुझे अपनी मनसा को बिल्कुल शुद्ध पवित्र रखना है, ताकि हम हर पल दूसरों को दुआएं दे सकें। अगर किसी का बिहेव मन में बैठ गया, उसने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, किसका कर्म मन के अंदर बैठ गया, इसने अच्छा कर्म नहीं किया, तो दुआएं नहीं दे सकेंगे ना। तो मन को स्वच्छ रखना है और उसके लिए बहाना नहीं करना है कि बाबा हमें तो चांस ही नहीं मिलता है दुआएं देने का, समय नहीं मिलता है, हमारी तबीयत ठीक नहीं मिल रहती है, हम क्या करें, है ना। तो बाबा कहते ऐसा नहीं करना है, बस तुम अपने पुरुषार्थ की दौड़ी लगाओ, मनसा सेवा की दौड़ी लगाओ, खूब आगे नंबर वन में जाओ। छठा पॉइंट है, बाप दादा ने क्या क्या सम्मानों से बच्चों को सजाया। तो आज मुरली में तो बाबा ने बहुत सारे सम्मान बच्चों को दिए। बाबा ने कहा तुम बच्चे एक व्रता हो, रूहानियत से भरपूर हो, डबल लाइट हो, विश्व के पवित्रता के आधार हो, रूहानियत का बीज डालने वाली श्रेष्ठ महान आत्माएं हो। बाबा ने कहा तुम्हारे अंदर सारी शक्तियां हैं, तुम मास्टर सर्वशक्तिमान हो। तुम बच्चे ब्रह्मा बाप को फॉलो करने वाले बाप समान ब्रह्मचारी हो। सर्व दृढ़ संकल्पों को पूरा करने वाले दृढ़ संकल्पधारी आत्मा हो। दुआएं देने दुआएं लेने वाले पुण्य आत्मा हो। अपनी रूहानियत को फैलाने वाले रूहानियत के स्तंभ हो।
नॉलेजफुल हो, है ना। इस तरह से बाबा ने बहुत सारे वरदानों से, सम्मानों से बाबा बच्चों को नवाजा है। तो इन सम्मानों को भी हम याद करें, है ना। बाबा ने कर्म योगी का भी टाइटल दिया, प्रत्यक्ष पुण्य फल जमा करने वाली आत्माएं हो, है ना। इस तरह बाबा ने बहुत सारी बातें हम बच्चों को समझाई हैं, तो उनको हमने गहराई से चिंतन करना है, मंथन करना है, जीवन में लाना है। और सातवां पॉइंट है, सच्चे सत्संगी कौन है? सच्चे सत्संगी कौन है? तो बाबा कहते सच्चा सत्संग क्या है? जहाँ ईश्वर बाप के साथ हम बैठते हैं, बाबा से रूह रिहान करते हैं, बाबा से शक्तियां लेते हैं, तो हो गया सच्चा सत्संग, है ना। उल्टे संग में जाते हैं तो आत्मा बिगड़ जाती है, लेकिन सत्संग क्या है? आत्मा को गुणों से भर देता है। कहा जाता है ना, जैसा संग वैसा रंग। तो बाबा कहते कि बाप का संग तो इतना शक्तिशाली है, इतना शक्तिशाली है कि तुम्हें दूसरे किसी भी संग का रंग नहीं लग सकता। इसलिए व्यर्थ बातें, व्यर्थ संग कुसंग तुम्हें आकर्षित नहीं कर सकता। तो अपने दिल में एक बाबा को अच्छी तरह से बसा लो, सदा बाबा के संग में रहो, अर्थात सदा सत्संगी बनकर रहो, तो किसी भी आत्मा का, व्यक्ति का, वायुमंडल का संग का रंग आप बच्चों पर नहीं आएगा। उसे कहेंगे सच्चा सच्चा सत्संगी। आठवां पॉइंट है, सदा प्रसन्न कौन रह सकता है? बड़ा सुंदर प्रश्न है, कौन रह सकता है सदा प्रसन्न? जो बुराई को भी अच्छाई में बदले, है ना। किसी किसी की बुराई को देखते जाए, वर्णन करते जाए, समाचार सुना कोई, कोई बात सुने उसको डिटेल में सुनाए, ऐसे नहीं। उसमें से अच्छाई को लेना, फुल स्टॉप लगाना, आगे बढ़ना, तो वही आत्मा प्रसन्न रह सकती है। जो बातों के विस्तार में चली गई तो प्रसन्नता तो गायब हो जाएगी, ठीक है। तो हमने ये भी अपने अंदर दृढ़ संकल्प करना है कि मुझे हर बुराई के अंदर अच्छाई ढूंढनी है, अच्छाई का मंथन करना है। अच्छाई जैसा मंथन चलेगा अच्छाई का, तो वैसा हमारा चित्त प्रसन्न होता जाएगा और हम बन जाएंगे प्रसन्न चित्त आत्मा। ओम शांति।